बजबन से जूड़ी इमोशन क्रिस फ्रेंचाइस और इस इमोशन से जूड़ी खबर लेके आया हूँ और क्रिस फोर के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रिलीज डेट क्या होने वाला है क्रिस चार का और कास्टिंग के बारे में बताएंगे अब डारेक्टर कॉन से रहने वाले Chris Hoare के अंदर में और प्रोडक्शन कब स्टार्ट होगा और इत्यादी अपडेट जिसे हम बताने वाले हैं इस वीडियो के अंदर में अभी खबर एसी यारी कि हरितिक रॉशन वर मूवी के सूटिंग के साथ साथ 24 के मूवी के साथ अगली इस्टोल्मेंट में एक्टिबली इंवल्व रहेंगे और अपने पिता और उनके लेका टीम हाउस के साथ साहियो करता रहेंगे और कुछ भी चेंजिस करना हो तो रितिक रॉशन उसमें प्राइमरी आइडिया के तोर पर सामिर रहेंगे जैसे कि आपको पता है बता चुका हूं में पिछले वीडियो के अंदर में स्कृप कंप्लीट हो चुका है यानि कि स्टोडी रेडी हो गया है और यह इसक्री लॉक भी हो गया है आपके स्क्रीन पे सोग कर दे रहा हूँ वो देख लीजी अब हम जान लेते कास्टिंग के बारे में तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में ही बता चुका हूँ रितिक रोशन और प्रेंका चोप्डा इसमें तो रहेंगे ही और नए कास्ट मेंबर अभी तलास किये जा रहे हैं और जो कास्टिंग है वोद नीव अभी पता नहीं है इंट्रडिव्ज नहीं किये गये है नहीं कुछ इनिफ्रोमेशन है और लोकेशन भी फाइंडिंग के सब्सक्राइब करने वाले और करन मोलत्रा में नहीं पता है तो और प्रदर्स और समसेरा जैसे मूवी कर चुके हैं और तो इससे आप 2024 के आन तक या नहीं तो 2025 के सुर्वाती दौर में आपको इसका पॉड़क्शन स्टार्ट होते हुए देखने को मिल सकते हैं एक्सपेक्ट कर सकते हैं यह सब कुछ हमने जान लिया मगर अब रिलीस डेट क्या होने वाला है रिलीस डेट क्या रहने वाला है तो सब कुछ हम ब होने वाला है उनको फाइंडिंग करने में 6-7 महीने दे लगी जाएंगे यह सब करते पर लोकेशन भी फाइंडिंग करना है और इसके बाद यह सल्ट गुजट जाएगा चोबीस यानि कि उसके बाद अगला सल आता है पचीस में आपको यह मान के चलिए प्रोडक्शन में जाने वाला है और फिर आपको प्रोडक्शन में जाएगा एक साल चाहेगा तो यानि कि आप मान के चलिए 27 तक आपको देखने को मिल सकता है ने तो 2026 के आंत या 2027 के सुराती दौर में रिलीज हो जाएगा क्या आप और पिक्रिस और से जूड़ी खवर जानना चाहते तो आपको देखने को मिल जाएगा और वहाँ पर क्लिक करके जा सकते हैं देख सकते हैं और आपको यह वीडियो पसंद है तो लाइक शेर कोमेंट कर दीजीगा चेनल को सब्सक्राइब कर दीजीगा और भी इसी तरह के अपडेट पाने के लिए